Hi guys, welcome to Mamta's kitchen. आज हम कोकोनट बर्फ़ी बनाने जा रहे हैं, वो भी त्रिरंगी। इंडिपेंडेंट डे आ रहा है तो त्रिरंगी बर्फ़ी बनाते हैं। आपने मेरी चैनल Mamta's Kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से कर दीजिए, बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यहाँ मैंने हाफ कप दूध लिया है, चीनी आधा कप ली है, डेढ़ कप जितना डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर, दो चम्मच मिल्क पाउडर, ऑरेंज और ग्रीन फूड कलर ले लिया है पानी में डाइल्यूट करके। अभी नॉनस्टिक पैन लेते उसमें दूध ले लेते और धीमी आंच पे दूध में उबाल आने देते हैं। आप देख रहे हो दूध में उबाल आ रहा है। अभी उसको प्रॉपर मिक्स करते कि नीचे वो चिपके नहीं। दूध नीचे चिपक जाएगा तो वो जलने की बू आएगी तो वो अच्छा नहीं लगेगा फ्रेंड्स, तो ये बहुत ध्यान रखना है। अभी इस लेवल पे हमें चीनी इसमें ऐड कर देनी है। चीनी को यहाँ डाइल्यूट कर लेना है, बस तभी तक दूध में उबाल लाना है हमें। चीनी आप आपके स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। आप चाहो तो पानी में चाशनी बनाकर भी ये आप कोकोनट बर्फ़ी बना सकते हो, कंडेंस मिल्क लेकर भी बना सकते हो। आप देख रहे हो यहाँ पे चीनी डाइल्यूट हो गई और सरस उबाल आ गया है। ये बर्फ़ी बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, फ़क्त दस ही मिनट में ये बर्फ़ी आसानी से घर पे बन जाती है। ये आज हम तिरंगा स्टाइल में बनाने जा रहे हैं, वो बहुत ही अट्रैक्टिव लगती है। अभी इसी लेवल पे हम यहाँ पे कोकोनट पाउडर ऐड कर देते हैं और प्रॉपर मिक्स कर देते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हो मिश्रण हमारा बर्फ़ी का तैयार होके रेडी है। आप चाहो तो आपको लगे कि मिश्रण ड्राई है तो दो चम्मच मिल्क का इस्तेमाल कर सकते हो। अभी यहाँ हम दो चम्मच मिल्क पाउडर ऐड कर रहे हैं। यहाँ हमने कंडेंस मिल्क या मावा का इस्तेमाल नहीं किया है, इसलिए हम मिल्क पाउडर ले रहे हैं। मिल्क पाउडर से बर्फ़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स, मार्केट स्टाइल बर्फ़ी बनती है। अभी प्रॉपर इसको मिक्स कर देना है। आप चाहो तो दूध में भी मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हो। अभी मिश्रण को हम दो से तीन मिनट तक थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। अभी त्रि रंग में हमें बर्फ़ी बनानी है तो लेयर वाली बर्फ़ी बनाने के लिए हम इसे थ्री पार्ट में निकाल देते हैं। एक पार्ट में हमें ऑरेंज फूड कलर इस्तेमाल करना है और एक पार्ट वाइट ही रखना है। थर्ड पार्ट में हम ग्रीन फूड कलर डाल रहे हैं। अभी फूड कलर को इसमें प्रॉपर मिक्स कर लेना है।
आज़ादी का अमृत महोत्सव हर घर तिरंगा थीम पर हम हर घर पे तिरंगा लहरा रहे हैं, तो क्यों ना हम किचन में भी तिरंगा लहराए। बस वही सोच के साथ आज मैं आपको ये तिरंगा बर्फ़ी, कोकोनट बर्फ़ी दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। घर पे ज़रूर ट्राई करना, बनाना बहुत ही आसान है। यहाँ पे आधी विधि तो हो गई, अभी आप देख रहे हो फूड कलर मिक्स करके मैंने यहाँ उसके गोले बना लिए, एक मोल्ड ले लिया है। अभी ये मोल्ड को मैंने घी से ग्रीस कर लिया, नीचे बटर पेपर रख दिया है। अभी लास्ट पार्ट में हम ग्रीन लेयर ले रहे हैं, इसको प्रॉपर शेप दे देना है फ्रेंड्स हमें। आप देख रहे हो ग्रीन कलर कितना अट्रैक्टिव लग रहा है। अभी दूसरा लेयर वाइट कलर का आता है, जो हमारा तिरंगा लहराता है ना फ्रेंड्स, वही कलर हम यहाँ पे अपनी बर्फ़ी में लहराने वाले हैं। तो वाइट लेयर भी अपना तैयार हो गया। लेयर को हमें प्रॉपर सेट करना है, तो वाइट लेयर भी लग गया। तो लास्ट में ऊपर सेफ्रॉन यानी कि केसरी कलर जो तिरंगे में लहराता है, बस वही लेयर हमें अभी करना है। उसको भी सेट कर दिया है। ऊपर से थोड़ा मैंने घी से ग्रीस करके ऐसे प्रॉपर शेप दिया है, ताकि जो बर्फ़ी है उसमें एक अच्छा वाला शाइनिंग वाला लेयर आ जाए। यहाँ बर्फ़ी में हमने कहीं भी, भी घी का इस्तेमाल नहीं किया है फ्रेंड्स, ये बिना घी के हमने बर्फ़ी बनाई हुई है। अभी ऐसे प्रॉपर हम शेप दे देते हैं ताकि कट करने में आसानी रहे। अभी ये तिरंगा बर्फ़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। उसमें हम कट लगा देते हैं ताकि आसानी से डिमोल्ड कर सके हम। यहाँ मैंने रेक्टेंगल यानी कि लंबचौरस शेप में बर्फ़ी को कट किया है। हो गई ना बर्फ़ी तैयार फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीके से, आसान इंग्रेडिएंट्स से trianga Coconut बर्फ़ी तैयार है। तो बनाओ तिरंगा बर्फ़ी और इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करो फ्रेंड्स। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। ज़रूर से घर पे बनाइएगा। Thank you.